Shiv Thakre, जी हाँ, Shiv Thakre ने किया है एक बहुत ही बड़ा खुलासा। चलिए बताते हैं आपको कि खुलासा किसके बारे में किया है। Shiv Thakre ने बात की है shekhar Suman के बारे में। जी हाँ, Shiv Thakre ने कहा है कि शेखर सर जब भी bigg Boss के घर में बिग बुलेटिन करने के लिए आते थे तो वो जब भी आते थे मुझे तीन चार बार तो मैंने उनको अवॉइड ही किया, मतलब वो जो भी बोल के जाते थे मैंने उसको इग्नोर किया कि चलो कोई बात नहीं। लेकिन जब वो हर बार, अ, आके मेरे ऊपर कमेंट्स करके जाते थे और मुझे ऐसा फील करवाते थे कि मैं अच्छा नहीं कर रहा हूँ, तो मुझे धीरे-धीरे बुरा लगना शुरू हो गया। और उसी बुरा लगने के शुरू में एक बार shekhar Suman सर ने कुछ ऐसी बात कह दी थी जिसकी वजह से मेरा इमोशनल ब्रेकडाउन भी हो गया था और मैं कन्फेशन रूम में गया और वहाँ मैं बुरी तरीके से रोया था कि, अ, ऐसा क्यों कहा जा रहा है कि क्या मैं एक अच्छा इंसान हूँ या मैं एक अच्छा इंसान भी नहीं हूँ। तो मुझे बहुत तकलीफ़ होती थी। अ, शिव ने साथ ही साथ ये भी कहा कि मैं मानता हूँ कि शेखर सर के अपने फेवरेट्स हो सकते हैं, क्योंकि वो जब भी आते थे तो वो अंकित की, अर्चना गौतम की और प्रियंका चाहर चौधरी की इनकी तारीफ़ करके जाते थे, हर बारी वो इनकी तारीफ़ करके जाते थे और मुझे ऐसा फील होता था कि मेरे लिए वो अच्छा नहीं बोलते हैं। तो मैंने इस बारे में शेखर सर से बात भी करी जब मैं बाहर आया तो, तो उन्होंने फिर मुझे समझाया कि देखो जब मैं शो में आता था तो वहाँ, अ, प्रोडक्शन की तरफ से, वहाँ, अ, मेकर्स की तरफ से मुझे एक स्क्रिप्ट दी जाती थी और मैं उस स्क्रिप्ट के बिहाफ पे बात करता था, यानी कि उस स्क्रिप्ट में जो भी लिखा होता था मैं वही बात करता था, मेरी तुमसे कोई पर्सनल प्रॉब्लम या पर्सनल ऐसा कुछ भी नहीं है। तो शिव ने ये कहा कि इतना सब कुछ सुनने के बाद जब, अ, सर ने मुझे एक्सप्लेन किया तब मुझे जाके रियलाइज़ हुआ कि नहीं, shekhar Suman को कोई मेरे से पर्सनल प्रॉब्लम नहीं है, अ, और अब मैं नॉर्मल हूँ, अब मैं ठीक हूँ। तो ये खुलासा किया है, अ, Shiv Thakre ने। हाल ही में उन्होंने एक इंटरव्यू दिया है जहाँ पे उन्होंने ये सारी बातें करी हैं। तो आप मुझे बताइएगा, आ, कमेंट करके कि आपको भी क्या ऐसा लगा था, क्योंकि शिव ने साथ ही साथ एक और बात ऐड करी। शिव ने कहा कि ये बात मुझे अंदर बैठ के फील होती थी और सेम यही बात जो मेरे फैंस बाहर हैं उनको भी यही फील होता था कि shekhar Suman, अ, शिव को टारगेट कर रहे हैं। तो दोनों लोग को जब एक ही बात फील हो रही है, यानी कि फैंस को और मुझे, तो इसका मतलब है कि कुछ तो ऐसा होगा, अ, दिख रहा होगा ऐसा टीवी पे। लेकिन शेखर सर ने मुझे समझाया, एक्सप्लेन किया, तो मुझे समझ में आया कि ऐसा कुछ भी नहीं है, सर स्क्रिप्ट के हिसाब से काम कर रहे थे, बाकी और कोई पर्सनल प्रॉब्लम नहीं है। अब आपकी बारी है, आप मुझे कमेंट करके बताना कि आपकी क्या राय है Shiv Thakre और शेखर सर के बारे में, ठीक है। जो भी आपकी राय होगी कमेंट सेक्शन में लिख के जाइएगा। और अगर चैनल पे आते हैं तो please guys do like share subscribe my channel, ताकि आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम से मिले और आप मेरी वीडियोस को एंजॉय कर सको। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा, बाय।